पाकिस्तान में यहूदियों की जिंदगी कैसी है, आइए जानते हैं। लेकिन दोस्तों, उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए, जिससे कि आपको हमारे नए वीडियोस के नोटिफिकेशन मिल जाएंगे। पाकिस्तान में यहूदी समुदाय का उन्नीसवीं शताब्दी से एक लंबा इतिहास रहा है, जब इराक और ईरान के यहूदी व्यापारियों ने इस क्षेत्र में बसना शुरू किया था। वो शुरू में कराची और लाहौर जैसे प्रमुख शहरों में स्थित थे और व्यापार और वाणिज्य में शामिल थे। समय के साथ समुदाय बढ़ता गया और सभा स्थलों, स्कूलों और अन्य संस्थापनों की स्थापना की। पाकिस्तान में यहूदी समुदाय का उन्नीसवीं शताब्दी से एक लंबा इतिहास रहा है, जब इराक और ईरान के यहूदी व्यापारियों ने इस क्षेत्र में बसना शुरू किया। वे शुरू में कराची और लाहौर जैसे प्रमुख शहरों में स्थित थे और व्यापार और वाणिज्य में शामिल थे। समय के साथ समुदाय बढ़ता गया और सभा स्थलों, स्कूलों और अन्य संस्थानों की स्थापना हुई। हालांकि पाकिस्तान में यहूदी समुदाय को वर्षों से महत्वपूर्ण चुनौतियों का सामना करना पड़ा है। इस समुदाय ने भेदभाव और हाशियाकरण का सामना किया और इसकी संख्या में गिरावट आई है। कई यहूदी बड़ी यहूदी आबादी वाले इजराइल या अन्य देशों में चले गए। क्षेत्र के राजनीतिक विकास से समुदाय भी प्रभावित हुआ, विशेष रूप से पाकिस्तान और भारत के बीच चल रहे संघर्ष, जिसके कारण धार्मिक अल्पसंख्यकों के लिए शत्रुतापूर्ण वातावरण बन गया। इन चुनौतियों के बावजूद यहूदी समुदाय अपनी सांस्कृतिक विरासत और परंपराओं को बनाए रखने में कामयाब रहा है। सिनेगॉग और अन्य यहूदी स्थान प्रमुख शहरों में कार्य करना जारी रखते हैं और समुदाय ने अपने धार्मिक और सांस्कृतिक स्थलों को संरक्षित करने के लिए काम किया है, जैसे कि कराची में मेगन अवराम सिनेगॉग, जो पाकिस्तान में सबसे पुराना सिनेगॉग है। हाल के वर्षों में पाकिस्तान की सरकार ने देश की यहूदी विरासत और सांस्कृतिक स्थलों की रक्षा और संरक्षण के प्रयास किए हैं। सरकार ने धार्मिक सहिष्णुता और समझ को बढ़ावा देने की भी मांग की है और देश में धार्मिक अल्पसंख्यकों के लिए समग्र स्थिति में सुधार करने के लिए काम किया है। पाकिस्तान में यहूदी समुदाय के छोटे आकार के बावजूद पाकिस्तान में रहने वाले यहूदी लोगों की पाकिस्तानी लोगों के बीच बहुत सकारात्मक छवि है और उन्हें शांतिपूर्ण और मेहनती नागरिक माना जाता है। गौरतलब है कि पाकिस्तान में यहूदी लोगों ने शिक्षा और स्वास्थ्य सेवा क्षेत्र के साथ साथ व्यावसायिक क्षेत्र में भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। उन्हें पाकिस्तान में सबसे अच्छी तरह से शिक्षित समुदायों में से एक माना जाता है। अंत में पाकिस्तान में यहूदी समुदाय ने वर्षों से महत्वपूर्ण चुनौतियों का सामना किया है, लेकिन ये अपनी सांस्कृतिक विरासत और परंपराओं को बनाए रखने में कामयाब रहा है। समुदाय ने भेदभाव और हाशिए पर जाने का सामना किया है, लेकिन पाकिस्तान की सरकार ने देश की यहूदी विरासत और सांस्कृतिक स्थलों की रक्षा और संरक्षण के लिए प्रयास किए हैं और देश में धार्मिक अल्पसंख्यकों के लिए समग्र स्थिति में सुधार किया है। ऐसे ही और वीडियोस के लिए जुड़े रहें हमारे चैनल के साथ।